इतना देखिए विज्ञान ने साधन दे दिया है कि बिना टिकट, बिना पासपोर्ट, बिना वीजा हम आपके पास पहुंच गए और सब भाई बहनों का दर्शन करके प्रसन्न हो रहे हैं। तो सब प्रथम तो आप तीन देवियों को प्रणाम है। धन की देवी, विद्या की देवी, बुद्धि की देवी तो आप तीनों बहनें हैं। इसलिए बहुत अच्छी टीम है आपके साथ त्रिमूर्ति की। तो सबसे पहले आपने मुझे निमंत्रण दिया, मैं उसका धन्यवाद देना चाहूंगी कि आपने मुझे इस योग्य समझ करके और सेवा का कार्य सौंपा है। तो जरूर है हम सेवा करेंगे, पर थोड़ा टाइम हो सकता है एक घंटे से ज्यादा हो जाए।
नहीं दीदी जी, आपके पास डेढ़ घंटा, आपके पास
तो आप सभी स्वीकार, डेढ़ घंटा है तब ठीक, अच्छे से सुनाएंगे। तो सबसे पहले तो हम बताना चाहेंगे कि हम बाबा के बच्चे बने कैसे, क्योंकि हर एक का कोई ना कोई माध्यम होता है, कोई कॉन्फ्रेंस के द्वारा, कोई एग्जीबिशन के द्वारा, कोई प्रोग्राम के द्वारा, रिलेशन वालों के द्वारा। और आजकल तो बहुत अच्छा साधन है कि सब जो है वो इंटरनेट से जुड़ जाते हैं। तो सबसे अच्छा साधन हो गया, जो नहीं जुड़ सकते थे वो भी जुड़ जाते हैं। लेकिन हमारा तो साठ साल पहले जब इस इंस्टीट्यूशन को बहुत लोग जानते भी नहीं थे, नाम भी नहीं सुना था, और सफेद वस्त्रधारियों को देख करके तो ईसाई ही समझ लेते थे कि ये नन्स हैं, कोई घूम रही है ईसा मसीह का ज्ञान देने के लिए। तो हमारे तो बहुत दूर की बात थी, शहर से बहुत दूर, अयोध्या नगरी, राम की नगरी आपने सुना होगा, उसके भी गांव में थे। तो वहां पर ज्ञान पहुंचना, जहाँ कोई सड़क नहीं, कोई रास्ते नहीं, कोई बिजली नहीं, कोई ट्रांसपोर्ट का साधन नहीं, तो वहां तक बाबा का परिचय पहुंच जाना एक वंडरफुल बात थी। हमारे लौकिक पिताजी पक्के आर्य समाजी थे, मूर्ति पूजा का बहुत खंडन करते थे, पर चार वेद, छह शास्त्र, अठारह पुराण सब उनके अध्ययन में थे और सब कुछ घर के अंदर एक रूम लाइब्रेरी बनी हुई थी शास्त्रों की। परंतु भगवान की खोज थी कि ये शास्त्र पढ़ेंगे तो हमें भगवान जरूर मिल जाएगा, पूजा पाठ से, कर्म कांड से नहीं मिलेगा, क्योंकि गीता में है मैं कर्म कांड से मिलने वाला नहीं हूँ। तो इस तरह से उनके सारी विचारधारा अलग थी। पर हमारे परिवार में हमारी ग्रैंड मदर, मदर ये सब भक्ति पूजा, मूर्ति पूजा करती थी, तो हम लोग भी उनके साथ लगे रहते थे। छोटे थे बहुत, बच्चे भी लग जाते थे पूजा पाठ में, पर उनका अर्थ क्या है वो नहीं मालूम था। तो एक दिन हमारे जो पिताजी के छोटे भाई थे, वो लखनऊ में थे, हमारे बड़े भाई भी लखनऊ में थे, तो वहाँ लखनऊ में आना हुआ। तो हमारे जो पिताजी के छोटे भाई चाचा जी, उन्होंने कहा देखिए भाई आप तो बहुत शास्त्रों के ज्ञाता हैं, पर हम आपको ऐसी हस्ती से मिलाएंगे, देवियों से मिलवाएंगे जो आपको वो भगवान का रास्ता एकदम साधारण रूप से पहुंचा देंगी, आपको बताएंगी। तो चूंकि भगवान से मिलने की उत्सुकता तो थी ही, तो इतना कहते वो आश्रम पे पहुंच गए। और उस समय लखनऊ की जो टीचर थी आदरणीय शांतामणि दादी जी थी, उससे पहले गुलजार दादी थी लखनऊ की टीचर। तो शांतामणि दादी जब सामने आए तो आते ही इतना प्रभावित हो गए, इतना दादी के फेस पे जो तेज था, आकर्षण थी, सौम्यता थी, शालीनता थी, वो देख करके ही प्रभावित हो गए। बस समझा ये सत्य मार्ग बताएंगी, ये झूठ तो बता ही नहीं सकती हैं, या कोई पाखंड की बात नहीं होगी। तो दादी जी से सात दिन का कोर्स कर लिया। कोर्स करने के बाद जब गांव वापस आने लगे तो शांतामणि दादी जी ने कहा कि जगत अम्बा सरस्वती मातेश्वरी जग मम्मा पधार रही है, कानपुर में आई हुई है और लखनऊ आने वाली है, तो अगर आप मिलना चाहो तो रुक जाओ। तो रुक गए पिताजी, नहीं ऐसी हस्ती की तो हम जरूर दर्शन करेंगे, मिलेंगे। उस समय इतनी ज्यादा संख्या नहीं होती थी भाई बहनों की। मम्मा की क्लास में मुश्किल से पच्चीस तीस लोग बैठे थे। मम्मा क्लास करा रही थी। क्लास कराते मम्मा बोली कि ऐसा कौन बाबा का बच्चा है जो ये परमात्मा का संदेश जन जन को देगा और वो फील्ड में आएगा, इसका हर एक को संदेशा पहुंचाएगा। किसी ने कुछ नहीं उत्तर दिया। लौकिक पिताजी ने हाथ खड़ा कर दिया कि मम्मा हम ये काम करेंगे, ये सेवा करेंगे। मम्मा बोली ठीक है, मेरे क्लास के बाद आना, मेरे से नजदीक में बैठ के बात करना। क्लास पूरी हुई, सब वापस चले गए और मम्मा के पास पिताजी आके बैठ गए। मम्मा ने सारा समाचार पूछा कि तुम्हारी क्या क्या जिम्मेदारियां हैं, कितने बच्चे हैं, क्या करते हो, सब बता दिया। इस पर मम्मा बोली कि तुम्हें तो बाहर निकलना ही नहीं है, जो बच्चे हैं आपके वो बाहर निकलेंगे, वही सेवा करेंगे फील्ड में। आप घर को ही स्वर्ग बनाओ, चैरिटी बिगिंस एट होम।
बोले, ममा कैसे बनाए? ममा ने शांतामणि दादी को बुलाया, कहा, देखो इसको चित्र दो। उस समय सिर्फ़ दो चित्र थे, झाड़ और त्रिमूर्ति का, त्रिमूर्ति के नीचे सृष्टि चक्र बना हुआ था। और वो बड़े उसमें बाबा कास्केट के अंदर रखते थे, गोल्डन, और उसमें अंदर में रोल करके रखा होता था। वो बाबा जो रख बनवाए थे तो मम्मा ने एक सेट दिला दिया और कुछ मुरलियाँ दिला दी। कहा, देखो इस पे समझाना और ये बाबा के महावाक्य मुरली पढ़ के सुनाना, जैसे यहाँ सुने हो आप लोग। इस तरह से वो ले करके चले गए। जब गए तो हम लोग यही सोच रहे थे कि पिताजी शहर जाते हैं अच्छी अच्छी मिठाइयाँ लाते हैं अच्छे अच्छे फल लाते हैं। क्योंकि हमारे यहाँ जो बगीचा था फलों का, उसमें साधारण फल होते थे और शहर में तो और अच्छे अच्छे मिलते थे दूसरी क्वालिटी के। हम लोग बड़े इंतज़ार में थे कि इतना दिन लगाया है, ज़रूर अच्छी चीज़ लाएँगे। जब पहुँचे तो जैसे नेचुरल होता है, हर बच्चे बैग देखना शुरू करते हैं। तो कहा, वो कुछ नहीं लाया हूँ। देखो, बहुत कीमती चीज़ लाया हूँ, सभी बैठो, मैं बताता हूँ। हम सब बाल बच्चे जितने भाई बहन थे, सब बैठ गए, माँ बैठ गई, सब सुनाया, चित्र खोल के दिखाया। तो शाम से हम घर में क्लास चालू करेंगे, जिसको बैठना है वो आए, क्योंकि परमात्मा सृष्टि पर आ चुका है। तो सभी ने एक आवाज़ में कहा कि हम सब बैठेंगे। तो एक रूम खाली करा के, साफ़ सुथरा करा के उसी में ही चटाई बिछा दिया और बिछा करके कहा बस यही सबको क्लास करेंगे। अब योग कैसे लगाएँ? रेड लाइट तो थी नहीं, कोई लाइट का कनेक्शन दूर दूर तक भी गाँव में नहीं था। पिताजी रेड पेपर लेके गए थे, तो वहाँ तीन प्रकार की लालटेन थी, छोटी की ज़रूरत है, छोटी, फिर बीच की और बड़ी। तो जो बड़ी थी उस लालटेन को लाल पेपर से कवर कर दिया तो रूम लाल हो गया। का इसी लाल लाइट में ही योग लगाओ। और जब मुरली सुननी होती थी तो वो कवर हटा देते थे, उसी रोशनी में मुरली सुना देते थे। एक मास के बाद गाँव में बड़ी चर्चा हो गई कि इनके यहाँ ये सत्संग होता है। गाँव के भी कई लोग आना शुरू हो गए, लेकिन थोड़े दिन के बाद विरोध भी शुरू हो गया कि पवित्रता और खान पान की जब बात आई तो गाँव वाले के ये कौन सा ज्ञान यहाँ फैला दिया है, ऐसा तो कभी संत महात्मा ने भी नहीं सुनाया है। तो उसके कारण उनके घरों में थोड़ा विरोध पैदा हो गया। जब वो भाई बहनें योग लगाने आते थे तो घर वाले उनको आके पीछे से पत्थर मारते थे।
और रात्रि को सर्दी के दिन में उन्हों के बिस्तरे में एक बाल्टी ठंडा पानी डाल देते थे, सब रजाई वगैरह गीली कर दे, सो या तो आश्रम छोड़ो। काफी टार्चर किया, लेकिन सब निश्चय बुद्धि निकले, एक भी कोई संशय बुद्धि नहीं निकला। पूरा झाड़ का झाड़ निकला है, दस बारह लोग गांव से। वो चलते रहे। हमारी जो छोटी बहन वो ट्रांस में जाने लगी। पिताजी देख करके आए थे, शांतामणि दादी जी ट्रांस में जाती थी, भोग लगाती थी, अनुभव सुनाती थी, देखा हुआ था, इसलिए पिताजी को समझ में आ गया कि ये ट्रांस में वतन में जाती है, सूक्ष्म वतन। और जो आके सुनाती थी वो उसकी समझ से कहीं बहुत परे था जो आके सुनाया करती थी। तो ये भी नहीं है कि वो इतनी छोटी बच्ची कोई ऐसी बात सुनाएगी, और बहुत छोटी थी, मुश्किल से मैं समझती हूँ तेरह चौदह चौदह साल की थी। तो इसलिए उसकी बात पे विश्वास हुआ। और पक्का विश्वास तब हुआ जब एक दिन आके वतन से संदेश लेके आई और चली जाती थी, उसको ऐसा नहीं कि खास संदेश लेने बैठी है, तो ऐसे ही अचानक ही जाके फिर आके सुनाती थी क्लास के बाद। बताया कि जो ये झाड़ के अंदर कल्प वृक्ष की जड़ में ब्रह्मा बाबा बैठे हैं, ये वतन में मिले और इन्होंने कहा कि मैं कानपुर आ रहा हूं, जिनको मिलना है वो आ जाए, क्योंकि हमारा कोई सेंटर से कनेक्शन नहीं रहा। ना तो मम्मा ने बताया, ना शांतामणि दादी ने कहा इसके बाद मेरे से कोई कनेक्शन रखना, तो इसलिए किसी से कनेक्शन ही नहीं। और जो मुरली खत्म हो गई तो मधुबन में डायरेक्ट पत्र लिखा, तो झाड़ त्रिमूर्ति के कॉलम में एक साइड में पांडव भवन का पता लिखा था। उस समय उसको पांडव भवन नहीं पोखरन हाउस कहते थे। उसी पते पर पत्र लिखा गया कि बाबा ऐसे हमको ज्ञान मिला और हमारी मुरलियां खत्म हो गई, तो अब आगे कैसे क्लास चलाएं। बाबा ने ईशु दादी उस समय डिपार्टमेंट थी मुरली की, इंचार्ज संभालती थी, कह करके पोस्ट भिजवा दिया। अचानक देखा, क्योंकि पोस्ट ऑफिस हमारे ही घर में था गांव का, जैसे वो मिला ऐसे लगा कि कोई बहुत बड़ा हीरा मोती का खजाना मिल गया। हम सब लोग मुरली के पैकेट को उठा के माथे लगाने लगे कि वह डायरेक्ट भगवान ने ज्ञान सागर ने भेज दिया है, तो ये सागर की मोती है। इसी तरह जब उसने वतन का संदेश लाया कि बाबा बता रहे कि कानपुर आके मिलना, हम सब ने तैयारी कर ली, पर कहा ये तो पूछो बाबा से जा करके कि बाबा किस तारीख में आ रहे हैं। वो जब वतन में गई फिर से बाबा बताए मैं फलाने दिन फलानी तारीख को आऊंगा और इतना दिन कानपुर रहूंगा।
अब ये बताओ कहाँ पर बाबा आएगा, हम कहाँ जाके पहुंचे कानपुर में। फिर वो गई, बाबा ने पूरा एड्रेस, मकान नंबर, मोहल्ला, एरिया सब नोट करा दिया और लोकेशन भी बता दिया कि ऐसे ऐसे पहुंच जाएंगे, आप जाओ, इतनी बड़ी कोठी है उसी में हम आएंगे, सब बाबा ने बता दिया। और वो भी याद करके आ गई वतन से, सब नोट करा दिया। लेकिन अब उसमें एक बाधा और आ रही थी कि हमारे साथ जो गांव के भाई बहन निकले थे वह भी बाबा से मिलना चाह रहे थे, बड़ी उमंग से, बड़ी लगन से कि हम बाबा से मिलेंगे। घर वालों का बंधन था, घर वाले विरोधी थे, कैसे ले जाएंगे। जो बस स्टैंड है वो चार किलोमीटर दूर, जो रेलवे स्टेशन है वो दस किलोमीटर दूर, कोई ट्रांसपोर्ट नहीं, बैलगाड़ी हुआ करती थी। जब हम सब बैलगाड़ी में बैठ के जाएंगे, गांव वाले देखेंगे तो वो तो उनके विरोधी उनके हाथ पैर तोड़ के रख देंगे, कहाँ चले हो घर से निकल के। अब बाबा क्या करें, और वो रोएं, बहुत आंसू बहाएं, मुझे बाबा से मिलना है, तड़पें, आप लोग तो मिलाएंगे, हम कैसे मिलेंगे। बाबा ने फिर वतन से मैसेज दिया कि कितने बजे निकलना है और कब निकलना है, कैसे निकलना है, जो पहुंच भी जाओ। अगर आप जाएंगे बस स्टैंड तो भी बैलगाड़ी में पकड़े जाएंगे, रेलवे स्टेशन जाएंगे तो भी पकड़े जाएंगे। तो एक काम करना है, बाबा ने जैसे कहते ना, मैं गाइड हूँ, मैं पंडा हूँ, बाबा ने वहीं से गाइड करना शुरू कर दिया। हमारे गांव में स्कूल था और स्कूल का जो बहुत बड़ा चबूतरा था उसी पर भागवत हो रही थी और वहां देवी का मंदिर स्कूल के बाहर है, मंदिर के ऊपर ही भागवत चल रही थी। सारा गांव भागवत सुनने गया था। बाबा ने बताया कि नौ बजे रात को, जनवरी का महीना था, सर्दी का, नौ बजे रात को निकलना, तो तीसरा स्टेशन है जो पैंतीस किलोमीटर दूर था, और सब लोग पैदल जाओ, अपने बैग वगैरह साइकिल पे लेके चलो। तो वही किया, तीन चार भाइयों ने सबके बैग साइकिल पे रख लिए, वो साइकिल को पकड़ के पैदल चले, हम लोग वैसे पैदल चले। रात को नौ बजे निकले। तो गांव में क्या होता है कि रात्रि को कोई जा रहा हो और रात्रि में कुत्ते भूंक दें गांव में, तो समझेंगे ये चोरों की ग्रुप है, तो वो जरूर लाठी लेके निकलेंगे चोर भगाने के लिए। लेकिन आपने सुना है कि जब श्री कृष्ण का जन्म जेल में हुआ तो सारे ताले टूट गए और पहरेदार सो गए।
गांव के पहरेदार उस जमाने में सिर्फ कुत्ते होते थे। उनके गली से निकलो, मोहल्ले से निकलो तो सबसे पहले वो भूकना शुरू करते थे। अगर एक ने भूका तो सारे इकट्ठा हो जाते थे, तो गांव वाले जग जाते थे। लेकिन 35 किलोमीटर में पूरी रात कहाँ भी एक भी कुत्ता जगा हुआ नहीं मिला, सब सोए मिले। दूसरा, रास्ते में कितने जंगल मिले, कितने बाग मिले, कितने खेत के रास्ते मिले, कच्चे रास्ते मिले, गांव के रास्ते मिले, सब चलते गए टार्च की रोशनी हाथ में लेकर के। सबके हाथ में एक एक टार्च थी और अंधेरी रात थी। इसी तरह से चलते हुए एकदम जिसको कहते हैं एक की लगन में मंगन, निश्चय बुद्धि और निर्भय। कभी ये भय नहीं लगा रास्ते में कि इस जंगल से कोई जंगली जानवर निकल आएगा, कोई शेर, भालू, चीते कोई भी निकल आएंगे, जरा भी संकल्प मात्र में भी नहीं आया। ये भी डर नहीं लगा कि ये बगिया पार कर रहे हैं, भूतों की बगिया है तो भूत भी लग जाएंगे पीछे। किसी प्रकार का भय नहीं लगा। या हम इस खेत से, घास से निकल रहे हैं तो पैरों में कोई सांप भी आ जाएगा, वो भी डर नहीं था। किसी भी प्रकार का डर नहीं, जैसे एक निर्भय लगन में मगन चले जा रहे हैं। तो बस एक ही बाबा की याद और कुछ भी नहीं, बाबा से मिलने की खुशी। और उस खुशी ने 35 किलोमीटर का रास्ता रात भर में पूरा करा दिया। हम सबकी पद यात्रा हो गई। और ऐसा भी नहीं था कि कोई जूते मोजे पहन के चले हों, बस एक हवाई चप्पल पहन करके सब चल पड़े थे। और गांव में इतना साधन भी नहीं होता था। जब हम पहुंचे, अब वहां सुदामा का रोल चालू हो गया, जहां बाबा आए हुए थे। तो नाटक में दिखाते हैं कि सुदामा जब श्री कृष्ण से मिलने गए और कहा ये मेरा दोस्त है, तो कोई मानने को तैयार नहीं था, बल्कि जो और पहरेदार थे संतरी, वो सुदामा को अंदर आने नहीं दे रहे थे। तो हम सबके साथ भी यही घटना हुई। किसी का पत्र नहीं था, कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी कि किसी सेंटर से कोई आने वाले हैं, तो हमें कौन वहां महत्व देगा। और उस समय में जो रेलगाड़ी चलती थी, ट्रेन, वो कोयले के इंजन की, कोई विंडो में कांच नहीं होते थे, काला धुआं ट्रेन के अंदर, हम सब लोग कपड़े काले काले हो गए थे धुआं से।
और इतना पैदल चल करके आए थे, थके हुए थे, तो चेहरे पे भी थकावट थी, अंदर से भी थोड़ा महसूस तो था, लेकिन लगन में मगन थे। तो जितने भी वहां थे, बड़ी दादियां थी, मनमोहिनी दीदी जी थी, सब बाबा के टाइम इकट्ठा थे कानपुर में, सब बड़ी बड़ी दादियां पहुंच गई थी। तो वो लोग जब सुनते थे या कानपुर वाले तो सब हंसते थे, इनको बाबा ने वतन से निमंत्रण दिया है, डायरेक्ट बुलाया है। किसी को विश्वास नहीं होता था बातें सुन के। सारा दिन बीत गया, दोपहर का भोजन तो मिला खाने को, लेकिन बाबा तक सूचना किसी ने नहीं भेजी। शाम हो गई, बाबा की क्लास भी सुन ली, लेकिन बाबा को पता कैसे चले हम लोग आए हैं, जब तक कोई बताए ना। इसी तरह रात होने लगी। हम लोग का एक ही कहना था, लौकिक पिताजी का भी, कि हमें बाबा नहीं मिलेगा, हम लौट जाएंगे, लेकिन एक बार बाबा को पता तो चले, सूचना तो मिल जाए कि हम लोग आए हुए हैं और ऐसे आए हैं, बाबा के निमंत्रण पर आए हैं। किसी ने बाबा को कोई भी सूचना नहीं दी, सब हंसी में चले जाते थे हंस करके। रात्रि को दस बज गया, हम दरवाजे पर बैठे हुए हैं लान में। बड़ी दीदी मनमोहिनी दीदी फिर निकल के आए, उनको रहम आया कि सर्दी में कहाँ जाएंगे सब। हम लोगों का एक ही कहना था, आप बाबा को बता दीजिए और बाबा कहेगा तो हम लौट जाएंगे, हमको कोई फीलिंग नहीं आएगी। बुलाया उसने है और वापस भी वो भेज रहा है। जब इतना दीदी ने सुना, दीदी ने रात को जाके बाबा को बोले, रूम में जब चैम्बर होता था, सब दादियां बैठी थी बाबा के पास, तो बाबा वहां सबसे मिलते थे, जिसको बाबा चैम्बर कहते थे, हमारे चैम्बर में आ जाओ। दीदी ने जब जाके सारा समाचार सुनाया, बाबा सवेरे से ऐसे ग्रुप बैठा हुआ है और वो यही कहते हैं कि हमको वतन से निमंत्रण मिला है। इतना सुनते बाबा ने कहा, बुलाओ बुलाओ जल्दी मेरे बच्चों को बुलाओ। तो बड़े से के लदे बच्चे आए हैं। दीदी आई, कहती चलो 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 बाबा बुला रहा, चलो उठो जल्दी। तो और खुशी का पारा चढ़ गया। फिर सभी दादियां साइड में हो गई, बाबा के आगे हम सबको बिठा दिया अर्ध चंद्रमा में, गोल गोल सभी बैठ गए राउंड में। बाबा ने समाचार पूछा, सारा सब समाचार बहुत डिटेल में बाबा ने सुना। और सब ऐसे देख रहे हैं कि जिनको सुबह से पूछा नहीं, बाबा बहुत प्यार कर रहा। उस समय गांधी जी का बहुत चलता था चरखा, तो हमने भी सूत निकालना सीखा था, ट्रेनिंग ली थी, पर वो एक धागा नहीं, हैंडल घुमाओ और उसमें चार धागे निकलते थे, उसका नाम था अंबर चरखा, तकली वाला चरखा नहीं।
उसमें हम बहुत अच्छे नंबरों से आए थे ट्रेनिंग में। फिर पांच छह ब्लॉक को इकट्ठा करके उसका कंपटीशन किया गया कि सबसे अच्छा धागा कौन निकालता है। तो सबसे अच्छा धागा और लिमिट के अंदर वो मेरा निकला। जो फर्स्ट प्राइज थी वो था एक कालीन, सेकंड प्राइज छोटा कालीन सिंगल बेड वाला। तो फर्स्ट प्राइज तो मैंने लिया और सेकंड प्राइज मेरी छोटी बहन ने लिया। चलते समय ऐसे ही दिल में आया, सुदामा तो दो मुट्ठी चावल ले गए थे और हम उस कालीन को लेके गए थे कि बाबा को यही गिफ्ट देंगे। अभी तो बताना पड़ता है कि ये मधुबन जा रहे हो तो मधुबन के लिए गिफ्ट लेके जाना है। उस समय खुद ही टच हुआ कि नहीं मुझे ले जाना है, बाबा को गिफ्ट देना है। जब पहुंचे बाबा के सामने, बाबा ने बहुत प्यार से कहा, बच्चे थके तो नहीं इतना किलोमीटर चले? नहीं बाबा थके नहीं है। अच्छा अपने पांव तो दिखाओ। मैं बाबा के सामने थी तो पांव तो बहुत सूज गए थे, मोटे मोटे हो गए थे चलते चलते। कभी इतना बचपन में चले ही नहीं है जीवन में, छोटी लाइफ में। जब बाबा ने पैर देखा तो कहा, बच्ची पैर आगे बढ़ाओ। तो मैंने भी बाबा के आगे पैर फैला दिया। बाबा ने कहा, सुना है तुमने शास्त्रों में कि भगवान ने द्रौपदी के पैर दबाए है, तो मैं तेरा पैर दबाता हूँ। और कमाल है बाबा की जादू, पैर मेरे दबाए बाबा ने और दर्द सबके निकल गए। एक के माध्यम से सबके जैसे बाबा ने कर दिया। तो बहुत नशा था कि भगवान मेरे पैर दबा रहा है। उसके बाद बाबा को कालीन दिया, बाबा ये हम लाए हैं, ये हमको इनाम में मिला है, ये फर्स्ट प्राइज है मेरी। बाबा ने कहा खोलो खोलो इसको बिछाओ जल्दी करो। उसको बिछाया गया। बाबा ने देखा पूरा। अब वहां से यह अनुभव हुआ कि बाबा गरीब निवाज कैसे है। बाबा बोले, बच्ची तो खादी का गलीचा लाई है और मैं इसको ऊलन दूंगा रिटर्न में। लच्छू दादी को बोला, उठो इसको शॉल ला के पहनाओ। उस समय यज्ञ में इतनी संपन्नता नहीं थी, कुछ गिने चुने शॉल थे, वो भी कोई वीआईपी आएगा, कोई विशेष होगा बाबा के यज्ञ का बच्चा, उसको देंगे। लच्छू दादी हमको क्यों शॉल देने देगी? तीन बार बाबा बोले, लच्छू दादी उठी नहीं, जैसे सुना ही नहीं है। बाबा भी समझ गए ये देना नहीं चाहती। स्वयं उठ करके जाके जो लोहे का बहुत बड़ी पेटी थी, उस बॉक्स को बाबा खोल के शॉल ला के मुझे पूरा ही एकदम से पहना दिया और बहुत प्यार से पूरा बदन ढक दिया शॉल से। उस समय तो ज्ञान नहीं था, आप समझते हैं भगवान ने हमारा कैसे सम्मान किया बाप दादा ने।
अब सब कुछ वार्ता हो गई, सारी बात हो गई, मिलना हो गया। तो बड़ी सहजता से बाबा बोले, बच्ची तुम खड़ी हो जाओ तो बाबा तुम्हें सेंटर पे रख देगा। मुझे ये भी नहीं मालूम था खड़ा होना किसको कहते हैं। मैं उठ के खड़ी हो गई सीधा सीधा। सभी लोग हंसने लगे, ये भी नहीं मालूम हंस क्यों रही हैं। बाबा ने कहा देखो बच्ची ने करके दिखाया, ये सेंटर पे रहेगी। खड़ी हो गई, मना खड़ी हो जाएगी, स्टैंड रहेगी। इसी प्रकार से अब रात्रि को कहाँ जाएंगे, ग्यारह बज रहे थे। बड़ी दीदी बोली बाबा इनकी कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी, इनके लिए कोई प्रबंध रहने का नहीं है। बाबा बोले वो कमिश्नर को फोन लगाओ, उसको बोलो वो कार लेके आए और इन सब बच्चों को ले जाए। वो उनको बुलाया गया, बाबा बुला रहे ले जाओ, ले गए अपने बंगले में ठहराया। तो पहले दिन से ही बाबा ने ठहरने का प्रबंध, तो सबके कोई ना कोई रूम थे, गेस्ट, धर्मशाला, लेकिन सीधे बाबा ने कमिश्नर की कोठी में भेजा और उन्होंने भी हम लोगों को बहुत प्यार से बिस्तरा आदि दे करके रखा। सवेरे अपनी गाड़ी में लाते थे और शाम को ले जाते थे। चार दिन तक बाबा का सब कुछ देखते रहे, चरित्र, क्लास, रूम सब। चार दिन के बाद जिसकी कोठी में बाबा आए थे, जहाँ सेवा केंद्र था, आदरणीय गंगे दादी शुरू से वहीं सेवा शुरू किया था, उन्होंने आके माता जी ने कहा कि चार दिन तो हो गए, आप लोग कितना बाबा से मिलेंगे, अब आप लोग जाओ, ठीक है वापस जाते हैं। लॉन में हम सब जाने की तैयारी में खड़े थे। नाश्ते के बाद बाबा निकले टेनिस खेलने, उसी लॉन में बच्चों से खेलते थे। बाबा पूछे बच्चे कैसे, कहाँ की तैयारी है? बाबा वापस जा रहे हैं। बाबा साहब को वहीं पर दृष्टि देने लगे और हम लोग भी बाबा के सामने ऐसे राउंड में खड़े हो गए, जितने भी थे, गांव वाले भी, हमारे परिवार के भी, माँ बाप सभी। बाबा ने एक बार सबको दृष्टि दी, दोबारा फिर दृष्टि घुमाई तो मैं ठीक बाबा के सामने थी। बाबा बोले बच्ची तुम भी जाती हो क्या? कोई उत्तर नहीं दिया मैंने। बाबा दो कदम आगे आए और मेरा हाथ पकड़ लिया और अपने आगे ला करके गले से लगा लिया, कहा बच्ची तुम तो बाबा की हो ना, तुमको नहीं जाने का है। पिताजी से पूछा ये बच्ची तो मेरी है, इसको तुम ले जाएगा क्या? बोले जब आपकी बच्ची है तो मैं क्यों ले जाऊंगा, मेरा क्या हक बनता है? ये जवाब पिताजी ने दिया। बाबा ने कहा बच्ची बिल्कुल नहीं जाना। घर वाले वापस जाने लगे तो मुझे ऐसे लगा बस बाबा ने ले लिया, अब घर से नष्टो हुआ, कोई न हमारा नाता रिश्ता नहीं है, एक ही से सारा रिश्ता है।
उसी समय जैसे दिमाग से निकल गया कि मेरे माँ बाप जा रहे हैं तो मैं, बड़ी दीदी कहती बुद्धू हो क्या, गेट तक तो सियाफ करके आओ ना, तुम तो यहीं खड़ी देख रही हो, जाओ बाहर तक छोड़ के आओ। तो मैं दीदी के कहने से बाहर तक छोड़ के टाटा करके वापस आ गई और भूल गई परिवार क्या होता है। उसके बाद तो बाबा हमको भेज दिए अमृतसर। दादी चंद्रमणि की पालना, कुमारियों को बहुत अच्छा ट्रेंड करती थी। मैंने तो सेंटर देखा भी नहीं था, कोई भाई बहन नहीं देखा था, कोई ब्रह्मा कुमारी नहीं देती। डायरेक्ट ही बाबा के सामने गए, तब देखा ब्रह्मा कुमारियां क्या होती हैं, कैसे रहती हैं, कैसे उनका सब दिनचर्या है। बाबा बोले चंद्रमणि बहुत अच्छा ट्रेंड करेगी, वहां भेज दो। चार मास हमको दादी चंद्रमणि ने पालना बहुत अच्छी दी। हर चीज दादी ने सिखाया जैसे कोई छोटे बच्चे को सिखाता है। भाषण भी कैसे करना है वो हमको दादी सिखाती थी। भाषण करवाया शिवरात्रि पे मंच पर, बहुत मना इतना कर दिया कि दादी ने उतनी हैसियत से मेरे से कहीं ज्यादा ट्रेंड कर दिया, बहुत ज्यादा प्यार दे दिया। तो चंद्रमणि दादी ने तो चार महीना पंजाब में सारे सेवा केंद्र दो तीन जो भी थे वो घुमा भी दिया कि दोबारा तुम पंजाब आओ ना आओ, सब देख के जाओ। दादी ने पंजाब दिखाया, साइड सीन दिखाई, सब कुछ किया। तो दादी हमारी जो आदरणीय दादी जानकी शुरू शुरू में अमृतसर की टीचर थी, उसके बाद पूना गई। पूना से अमृतसर वालों ने दादी को निमंत्रण दिया था आने का। जब वो आने लगी, साकार बाबा बोले कि वो बच्ची को तो सीधा मैंने वहां भेज दिया, उसको ले करके आना। दादी हमारे साथ, हम दादी के साथ आबू आए। रास्ते में एक दूसरे तीसरा कोई नहीं। तो आदरणीय दादी जानकी ने भी बहुत सारी धारणा की बात ट्रेन में हमको ट्रेंड किया। तो वो पालना हमें ट्रेन में मिल गई चौबीस घंटे के अंदर, बहुत कुछ सिखाती आई। उसके बाद ला करके पांडव भवन में बाबा के सामने रूम में सीधा ले गई। कहा बाबा आपकी अमानत लाई हूं और पहुंचा दिया है। बाबा ने मुझे कहा बच्ची तुमको रहना कहाँ है? जो बाबा का रूम है पांडव भवन का, उसके पीछे एक बड़ा रूम है जिसमें आठ खटिया थी। एक खटिया उसी में मुझे मिल गई, बाकी भोली दादी, भूरी दादी, सती भोली दादी, ये सब उसी में थी, जवाहर दादी। तो सबके बीच में एक खटिया मुझे मिली। तो मैंने वहां रहना शुरू कर दिया। दूसरे दिन बाबा बुलाए, बच्ची तुम क्या सेवा करेगी?
मैंने बोला, बाबा आप जो सेवा देंगे हम करेंगे। कहा अच्छा कुछ नहीं करना, तुम ऐसा करना, मेरे रूम की साफ सफाई कर देना और मुझे गर्म पानी की बाल्टी और ठंडे बाल्टी की पानी ले आके रूम में दे देना स्नान के लिए। जो पांडव भवन में बाबा का रूम है उसके तीन पार्ट थे, पार्टीशन नहीं था, अलग अलग खुले में ही तीन पार्ट थे। एक तो जो बाबा की खाट है और सामने गद्दी बिछी हुई है, इतना बाबा के लिए रहने का, बैठने का, भोजन करने का हिस्सा था। उसके बाद जो बीच का पोर्शन है, दीवार में एक अलमारी थी, उस अलमारी में टोली और फल थोड़ा हुआ करता था, इससे ज्यादा तो होता ही नहीं था। बाबा का रूम ही फल स्टोर था और टोली स्टोर था। जहां भाई लोग पीछे सोफा बैठते हैं योग करने बाबा के रूम में, वहां ही बाबा के स्नान करने की जगह थी। और पैटी करने बाबा बाहर जाते थे लोटा लेकर के। जो भंडारे का पीछे गेट है पांडव भवन का, वहां चार बांस को लगा के लकड़े को और जूट की पल्ली उससे चारों तरफ कवर किया था। वहां ही बाबा जाते थे, सर्दी गर्मी बरसात। घर के अंदर कोई नहीं लैट्रिन थी, ना कोई बाथरूम था बाबा के। मम्मा के उसमें तो था, था बाबा का नहीं था। तो वहां ही बाबा को हम पानी ला के देते थे, बाबा स्नान करते थे। इस तरह से बाबा ने कहा, बच्ची देखो तुम मेरे रूम की सफाई करो और स्वर्ग की बादशाही बाबा रिटर्न में तुझे देगा। तो मुझे लगा ये तो बहुत अच्छा है, इतना अच्छा जो कुछ नहीं करना, झाड़ू पोछा कर देना, पानी देना और स्वर्ग मिल जाएगा। तो मेरे खुशी का और पारा चढ़ गया कि कुछ करना ही नहीं है, कोई मेहनत ही नहीं है। धीरे धीरे हम वहां रहने लगे, बाबा की सेवा करने लगे और तीन टाइम बाबा के हाथ से गिट्टी खाने का सौभाग्य मिला। बाबा नाश्ता करे तो मुझे बुलाए, जैसे वो चिड़िया का बच्चा अपने बच्चे को चुग्गा देती है। दोपहर का भोजन करे तो बाबा खिलाए, शाम का बाबा खिलाए, पहले हमको खिलाए फिर खुद खाए। तो तीनों टाइम रोज मुझे मिलने लगा। इसी तरह से सारा कार्य करते रहे। लेकिन बाबा अभी कब तक मेरे से इतने काम लेगा। मधुबन में पानी की बहुत कमी थी, सप्लाई कम आती थी पहाड़ों पे, इतना गवर्नमेंट का प्रबंध नहीं था पानी देने का। धीरे धीरे वो पानी घटने लगा अपने भाई बहनों के उस आने जाने से, खपत ज्यादा हो गई।
तो बाबा जो सुना होगा आप सबने कि भंडारे के पीछे एक बरगद का पेड़ है, बनियन ट्री, वहां तक पार्टी को बाबा विदाई देने जाते थे और रुमाल हिला करके विदाई देते थे। और भाई बहन मुड़ मुड़ के बाबा को तब तक पीछे देखते थे जब तक कि दिखाई देता था। फिर बाबा वापस आते थे। तो हर बार कोई जाता था तो मेरे को बाबा हाथ पकड़ के ले जाते थे, तो मैं बाबा का हाथ पकड़ के चलती थी, क्योंकि छोटी मैं थी, बाकी तो सब बुजुर्ग थे दादियां, मैं अकेली थी। वहां पर मेरी नजर पड़ गई, एक कुआं है और वहां एक बाल्टी और एक डोरी रखी हुई है। तो चूंकि हम गांव में थे, कुएं का पानी भरने का अकल था, कैसे भरा जाता है, निकाला जाता है। तो वहां दिमाग में आया कि बाबा को जो आधी आधी बाल्टी पानी देते हैं, इतना कम पानी है, मैं बाबा को फुल पानी दूंगी और अच्छे से दूंगी। मैं जाती थी, कुएं से पानी निकाल करके और ले आती थी, लेकिन रास्ता इतना ऊंचा नीची का था, पत्थर वाला, कि कुछ पानी तो गिर जाता था बाल्टी से छलक करके, दोबारा फिर जाके लाती थी। तो बाबा जैसे बहुत खुश रहते थे कि बच्ची इतनी मेहनत करती है, बाबा बहुत खुश। और बाबा को भी पता चल गया कि ये और सेवा भी करेगी। एक दिन ऐसे चलते रहे तो सबसे पहले जो एक कहते हैं ना कि माँ का रोल क्या होता है, मम्मा बॉम्बे में थी, मेरी चलते चलते सेवा करते करते तबीयत खराब हो गई, छोटे छोटे वो निकल आई चेचक के दाने, उसमें जलन बहुत थी। बाबा गाय का दूध ले करके और उसमें गुलाब जल मिलाया, रोज मेरे ऊपर उसका छींटा डालते थे, कहते देखो जन्म जन्मांतर शिव के ऊपर तो लोटी चढ़ाई और बाबा तेरे ऊपर चढ़ा रहा है, बच्ची इसको डालने से शीतलता रहेगी, जलन नहीं होगी। तो एक जैसे दूध से स्नान कराना, और स्नान माँ ही बच्चे को करा सकती है और तो कोई कराएगा नहीं। तो मैंने सब पहले गाइड का रूप देखा, फिर उसके बाद एक माँ का रोल देखा, क्या होता है बच्चे के साथ, कैसे पालना करते हैं। चलते रहे चलते रहे। उसके बाद पिता का रूप क्या होता है, और बाबा ने एक दिन हमको रोटी सेकना सिखाया, बच्ची थोड़ा भंडारे में मदद करो और रोटी कैसे पकाएंगी बड़े तवे पर। बाबा ने पका के दिखाया, ऐसे रोटी बनानी है। माँ बच्चों को रोटी बनाना सिखाती है, तो बाबा ने माँ के रूप में सिखाया। फिर हम रोटी जाके बनाते थे दादा विश्वरतन के साथ मिल करके, हम और दादा। इसी प्रकार से आगे बढ़ते रहे, दिन चलता रहा।
फिर हमने देखा बाबा का बाप रूप कैसे है, माँ का रूप अनुभव किया, फिर पिता का। परम धाम में जब थे तब तो हम सबने केवल आरती में गाया, तुम ही हो माता अश्य पिता बंधु सखा। लेकिन उसका अनुभव तो तब हुआ जब इस श्रेष्ठ पुरुषोत्तम संगम युग में बाबा इस साकार तन में आए तो अनुभव कराया कि मैं कैसे माँ बाप हूँ। पिता के रूप में एक दिन मैं बाहर घूम रही थी, बाबा के कमरे के, रात हो चुकी थी, बाबा निकले, बोले बच्ची यहाँ कैसे घूम रही? तो पहले थोड़ा डर लगा, बाबा क्या सोचेंगे। बताया बाबा हमको गर्मी लग रही है, अंदर मच्छर भी काट रहे हैं। अच्छा बच्ची गर्मी लग रही है, चलो रात को देखते हैं कहाँ तुम्हारे लिए प्रबंध करें। जो शशि बहन का ऑफिस है वहां बाबा ने कहा देखो सवेरे प्रबंध हो जाएगा तुम्हारे गर्मी का, अब बच्ची को गर्मी नहीं लगेगी। कैसे प्रबंध हो जाएगा ये तो मुझे पता ही नहीं था। हिस्ट्री हॉल की फाउंडेशन पड़ चुकी थी, दीवारें उठ रही थी और कारपेंटर खिड़की दरवाजे तैयार कर रहे थे, लकड़े का काम चल रहा था। क्लास के बाद बाबा बोले कि ये आज कारपेंटर काम नहीं करेंगे, मेरी बच्ची को गर्मी लगती है तो एक खाट तैयार करो। और उसमें निवाड़ के पट्टे होते थे कॉटन के, उससे पलंग को तैयार कर दो और एक टेंट तैयार करो, टेंट को लगा दो और एक खाट वहां बिछा दो, मेरी बच्ची को गर्मी लगती है। शाम तक टेंट भी बन गया, खाट भी बन गई, सब तैयार हो गया। बाबा ने कहा बच्ची अब सो जाओ। तो सारे दिन के अंदर इतना बड़ा कर देना एक बच्ची के लिए साधारण, तो जैसे कोई राजा ही अपने राजकुमारी के लिए कर सकता है, लौकिक में तो कोई पिता इतनी जल्दी नहीं करेगा। तो वो हमारा सुप्रीम फादर है, कैसे बाबा ने कर दिया, तो एक पिता ही कर सकता है इतनी जल्दी काम, और कोई दूसरा नहीं करेगा। पिता का रूप मैंने देखा। उसके बाद तो बाबा के बहुत सारे चरित्र। एक दिन बाबा पत्र लिख रहे थे, मैं रूम में झाड़ू लगा रही थी, बैठी थी बाबा के पास, मक्खी आके तंग कर रही थी, बार बार मक्खी आती थी। बाबा बोले बच्ची इस मक्खी को मार दो। तो मैंने प्लास्टिक की सुपड़ी थी, उसे मक्खी को यूं करके मारा और उठा के मैं फेंकने चली। बाबा कहते नहीं नहीं बच्ची, ये मक्खी तो वापस लाओ, ये बड़ी सर्विसेबल है, ये बड़े काम की है। मैंने बोला बाबा ये मरी मक्खी क्या सेवा करेगी? कहा नहीं नहीं ले आओ, वापस लाओ, फेंको नहीं। बाबा एक पत्र लिख रहे थे, जिस बहन को लिख रहे थे उसमें नोट करके एक लाइन बढ़ा दिया।
कि बच्ची तेरी सेवा वृद्धि को नहीं पाती है, कारण क्या है, तू बैठे बैठे दिन भर मक्खी मारती है और पोस्ट करके भेज दिया। मुझे उसी समय क्लिक हुआ, बाबा रोज बोलते हैं बच्ची तुमको सेंटर में जाना है, सेवा करनी है, सदा थोड़ी मधुबन में बैठ जाना है। अगर बाबा हमको कहीं ऐसी बात आई तो मक्खी भेज न दे। उस मक्खी से मेरे अंदर इतनी इतनी एक्टिवनेस आ गया कि आज तक भी आलस क्या होता है मेरे लाइफ में आया ही नहीं। थकावट क्या होती है और आलस क्या होती है, सुस्ती क्या होती है, मुझे उसका अनुभव ही नहीं है। वो उससे हमारा तो भला हो गया। और जब बहन ने पोस्ट खोला तो उस बहन को भी लगा ये क्या बाबा ने मुझे मक्खी भेजी है, मरी हुई। उसके अंदर भी इतनी वो आ गई जो उसने अपनी सेवाओं को बढ़ा के दिखाया। तो तब पता चला कि कैसे बाबा सेवा ले सकता है हर चीज से, कि एक मरी मक्खी से भी अवस्थाओं को ऊंचा कर दिया। तो ये बाबा तो रमजबाज है, जादूगर है, जो भी कुछ करे। चलते रहे इसी तरह से। फिर बाबा का रूप, शिक्षक का रूप देखा कि उस परम शिक्षक कैसे है। बाबा ने रोज क्लास के बाद हमारे हाथ को पकड़ करके नक्की लेके ढाल तक जाते थे, फिर वापस आके नाश्ता करते थे। तो रास्ते में पांडव भवन के गेट के अंदर एक बाहरी कुत्ता आ गया। बाबा बोले बच्ची भगाओ इसको। मैंने कहा बाबा पांडवों ने तो कुत्ता पाला और आप हमसे कहते भगाओ इसको, तो आप भी एक पाल लीजिए। बाबा बोले तुमको पता है कौन सा कुत्ता पाला, जानवर नहीं पाला। मेरे बच्चे कई ऐसे हैं जो निश्चय बुद्धि हैं, आज्ञाकारी हैं, ईमानदार है, वफादार है, अथक सेवादारी हैं, लेकिन कुछ पुराने ऐसे कड़े संस्कार हैं जो कुत्ते की पूंछ की तरह हैं। कहते ना कि छह मास पूंछ को नली में डालो फिर भी टेढ़ा होगा। तो कुछ ऐसे टेढ़े संस्कार हैं जो सीधे नहीं हो पा रहे हैं। तो ऐसे को पाला जो गॉड के बच्चे थे, जो जीओडी के बच्चे थे, वो डीओजी बन गए। इनको पाला था, ऐसे जानवरों को पांडवों ने नहीं पाला था। और वही जो है कहते पहाड़ों पर गए तो साथ में भी वही साथ दिया, पहाड़ों पे कुत्ता भी गया। मना वो साथी आत्माएं भी तपस्या में गल मरे, पर संस्कार कुछ ना कुछ रह गए। तो ये शिक्षा मिली कि टेढ़े संस्कार नहीं रखने हैं, नहीं तो बाबा कहेगा वही हम भी उसी लिस्ट में आएंगे। तो ये चेक करना शुरू कर दिया कि मेरे अंदर ऐसा कोई कड़ा संस्कार तो नहीं है। उससे भी बाबा ने शिक्षा दी। एक दिन क्लास में बाबा बोले मेरे बच्चों में देह अभिमान बहुत है।
अगर देह अभिमान नहीं है तो जा करके रोड़ी तोड़े, क्योंकि हिस्ट्री हॉल बन रहा था तो उसकी गिट्टियां तोड़ी जा रही थी हैमर लेके। मैंने क्लास के बाद जाके उठाया हैमर और तोड़ना पत्थर शुरू किया। बाबा पीछे से पहुंच गए जैसे कोई धर्मराज का रूप हो। ऑफिशियल रूप तो मैंने कभी देखा ही नहीं था। ऐसे बाबा बिल्कुल जैसे वो दृष्टि में प्यार नहीं था, एक बाबा का बहुत शक्ति स्वरूप रूप था। बच्ची उठो, यहाँ क्या कर रही हो? मेरा तो साधारण सा जवाब था कि बाबा आपने तो बोला कि अगर देह अभिमान नहीं है तो पत्थर तोड़े, मैं समझूंगा देह अभिमान नहीं है। बाबा ने कहा अगर पत्थर तोड़ करके ही देह अभिमान टूट जाए तो ये जो सारे भीड़ लोग पत्थर तोड़ रहे हैं इनके तो पहले टूट जाएगा। पत्थर नहीं तोड़ के टूटेगा, पहले तो सम्मान में टिको। तुमको अपनी पोजीशन का ज्ञान रहा कि हम त्रिलोकीनाथ के बच्चे हैं और बैठे किसके संग में है पत्थर तोड़ने। जब तक सम्मान में नहीं टिकेंगे तब तक ऐसा नहीं होगा। तो बाबा उठा करके मुझे ले गए और स्मृति दिलाई कि पहले हर कार्य करने से पहले सम्मान में टिको, पोजीशन में टिक करके कार्य करो। तो पता चला कि कैसे हमारा ये धर्मराज का रूप भी बाबा का है, एकदम ऑफिशियल रूप था। तो बाप का देखा, शिक्षक का देखा, माँ का देखा, धर्मराज का रूप देखा, अभी सतगुरु का रूप देखते हैं। उस समय में बाबा के पास कलरफुल साड़ियां आ गई थी। बाबा के पास जो बांदेली माताएं आती थी वो छिप छिप के आती थी घर परिवार से, कोई रिश्तेदारी का बता के। तो ऐसा तो था नहीं कि मोबाइल का जमाना है तो ट्रेस कर लेंगे कहाँ पहुंचे हैं। माँ के घर कहीं का बहाना करके पहुंच जाती थी। बाबा उनको जो गिफ्ट देते थे वो कलर्ड फुल साड़ी देते थे, ताकि पता ना चले ये साड़ी कोई यज्ञ की है और उसको मिल भी जाए। जो आई थी साड़ी, संतरी दादी, लच्छू दादी, मैं और बाबा, चारों उसको देख रहे थे, क्योंकि मैं रहती बाबा के रूम में थी हर समय। देखते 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 एक एक साड़ी बाबा जब लच्छू दादी उठाए, कहे बच्ची ये तुम ले लो। नहीं बाबा मुझे नहीं चाहिए। सारे को बताया हर बात में बाबा नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। लास्ट में एक साड़ी बाबा ने उठाई, वो क्रीम कलर की थी और सिल्क की साड़ी, उसका बॉर्डर गोल्डन था, पट्टा। वो बाबा के देने का जो तरीका था वो केवल ये नहीं था कि ले लो बच्ची ले लो तुम, जैसे किसी को दोनों हाथों से गिफ्ट देते हैं ऐसे करके था।
बाबा बोले, बच्ची, ये सतगुरु का पत्थर है, ये ले लो। फिर मेरे मुंह से वही निकला, नहीं नहीं बाबा, हमको नहीं चाहिए, हम क्या करेंगे। फिर बाबा बोले, बच्ची, ये सतगुरु का पत्थर है, इसको ले, तुमको लाइफ में कभी वस्त्रों की कमी नहीं आएगी। तब भी मैंने ना बोला। फिर संतरी दादी ने मुझे आंख दिखाया, कहा ये तुम क्या बोलती हो, तुम्हें पता है इस समय बाबा का रूप क्या है? बाबा बार बार बोल रहा कि सतगुरु का पत्थर है, इस समय सतगुरु का रूप है, आशीर्वाद रूप में बाबा दे रहा है कि तुम्हें कमी नहीं आएगी, तो उसको बहुत प्यार से लो। संतरी दादी के कहने से मैंने प्यार से बाबा से ले लिया। बाबा ही प्रश्न कर रहे हैं, बच्ची इसको कहाँ पहनोगी और कब पहनोगी? यहाँ तो विजिटर आते हैं, भाई बहन आते हैं, पार्टियां आती है, और सेंटरों में रहोगी तो वहां स्टूडेंट होंगे, तो पहनोगी कब? हमने बोला बाबा कब पहने? अब बाबा को मेरे से अब रूम से और बड़ी सेवा लेनी है। बाबा बोले बच्ची इसके पहनने का बहुत अच्छा टाइम है, योग के बाद सवेरे इसको पहन लेना और जा करके मिट्टी लेके चूल्हा पोतना। उस समय लक्कड़ के चूल्हे जलते थे बड़े बड़े, और चूल्हे भी मेरे गले जितने ऊंचे और मोटे मोटे लक्कड़ जला के बनता था, तो मिट्टी का चूल्हा काला हो जाता था, तो वो कालापन पोत के मिटाना होता था। मटके में मट्टी होती थी, पानी डाल के कपड़े से लेके पोता लगाना। तो बिल्कुल वैसा ही था जैसे राजा जनक ने संत को कहा कि तेल का कटोरा लेके जाओ, महल देख आओ, ना दीपक बुझे ना तेल छलके। तो बड़े अटेंशन से मैं चूल्हा पोतती थी कि चूल्हे की मिट्टी का एक भी बूंद मेरी साड़ी पर ना गिरे। तो एक आंख में साड़ी और दूसरे आंख में चूल्हा, इस तरह से मैंने पोता, एक भी दाग नहीं लगा। उससे ये सीख मिल गई, प्रैक्टिस हो गई। उन दिनों आश्रम पे इतने कपड़े नहीं हुआ करते थे, थोड़े में ही गुजारा होता था। हमारी साड़ी को कभी भी किचन में झाड़ू पोछा करते, कोई भी कार्य करते फिजिकल, कभी मेरी साड़ी गंदी नहीं हुई, कभी छींटे नहीं पड़े, कभी एप्रिन मैंने नहीं पहना किचन। काम बहुत बड़े बड़े किए होंगे। तो इस तरह बाबा ने हमको चूल्हा पोतने का काम दे दिया, युक्ति युक्त रोटी पकाने का, फिर चूल्हा पोतने का। अब रूम से बाहर निकाला, ऐसे करते रहे, चलते रहे। बाबा ने हमको सेवाएं दी, ये भी करो फिर ये भी करो।
उसके बाद हमारा ये बहुत बड़ा परिवार है, या बड़ों का क्या सम्मान होता है। एक दिन बाबा बोले, बच्ची तुमको तो तीन चार महीना हो गया, दिलवाड़ा मंदिर देखा है? मैंने कहा नहीं बाबा, आपने तो भेजा नहीं, मैं कैसे जाऊं? कहा इच्छा नहीं होती। मैंने कहा जब आप बोलेंगे बाबा तभी तो हम जाएंगे। उसी टाइम पे अपने ओम प्रकाश भाई जो ट्रांसपोर्ट के चेयरमैन थे, वो दिल्ली में यूनिवर्सिटी में लाइब्रेरियन थे, वो छुट्टियों में आए थे गर्मी में, जब बंद हो जाता है कॉलेज यूनिवर्सिटी, उस समय आए। बाबा ने कहा इस बच्ची को ले जाओ और सब घुमा के लाओ, सब दिखा के लाओ, दिलवाड़ा मंदिर, अचलगढ़। उस समय कोई ट्रांसपोर्ट चलता नहीं था, कोई अपने घर का भी नहीं था, पूरी पार्टियां सब पैदल देखने जाती थी, भोजन करके निकल जाती थी। हम भी पैदल गए, देख के आए। उस समय जंगल की चेरी हुआ करती थी, पत्तल लिया, उसका दोना बनाया और उसमें चेरी भर करके ले आए। आ करके तोड़ के लाए, आपस में जितने थे सभी ने मिलके पूरा किया खा के। बाबा बुलाते हैं, बच्ची इधर आओ। जब बड़े भेजते हैं कहीं तो लौट के आके समाचार तुरंत सुनाना चाहिए, जिस काम के लिए भेजा या कहीं देखने घूमने के लिए। तो ये बाबा ने जैसे सिखा दिया कि बड़ों को बताओ। बाबा बोले, बाबा ने भेजा और बाबा को समाचार सुनाया, क्या देख के आई। उस समय से ये मालूम हो गया कि नहीं, सबसे पहले कोई बात है आते बड़ों को समाचार देना है। उस पर बाबा बोले, बच्ची तुम घूमने गई तो कुछ भी नहीं लाई। बाबा को मालूम है जो जाता है वो चेरी लाता है। मैंने कहा बाबा चेरी तो लाए थे तोड़ के, कहाँ ला लाओ बच्ची, अब वो तो सब खत्म हो गया। बाबा ने कहा नहीं, हर चीज कुछ भी है छोटे से बड़ी, वो बड़ों के सामने ला के दिखा के फिर फिनिश करना होता है। बाबा स्वर्ग की बादशाही दे रहा है, मेरे स्वर्ग में क्या क्या होगा बादशाही में सब ओपन कर रहा है। और बच्ची देखो चेरी लाई और बाबा को दिखाया भी नहीं। उस दिन से ये पक्का कर लिया लाइफ के अंदर मेरे जीवन का एक बहुत शिक्षा मिल गई कि कभी भी कहीं भी किसी सेवा केंद्र पे जाए या जहां भी है, सब कुछ दिखाना है। मैं कहीं मार्केटिंग शॉपिंग करूंगी ना, किसी सेवा केंद्र में गई कोई शहर में, सबसे पहले वहां की बड़ी बहन जी के सामने सब ला के रख देती। वो भले कहेंगे नहीं नहीं आप जो लाए, हमने कहा नहीं आप देखो तो सही क्या लाए खरीद करके और क्या गिफ्ट में मिला है।
उस सेवा केंद्र की बहन को दिखाते, फिर आके यहाँ गंगे दादी को दिखाते। इसी तरह से बाबा ने वो एक सीख दे दी, बड़े बड़ों की नजर में सब आना चाहिए, ऐसे नहीं मिला तो रख लिया, नहीं। बाबा ने ये सुनाया, बताया बड़ों का कैसे होता है रोल। उसके बाद में ये हमारा ईश्वरी परिवार, अलौकिक परिवार, बेहद का परिवार है। परिवार में प्यार कितना होना चाहिए और हक कितना होना चाहिए। एक दिन क्लास में पेड़ा आया हुआ था, बाबा टोली बांटते थे। उसी दिन बाबा ने कहा आज बाबा टोली नहीं बांटेगा, भाइयों की तरफ से एक भाई आए और बहनों की तरफ से एक बहन आए और सभा को टोली बांटे। एक बहन उठ करके आई और एक भाई उठ के आया। बाबा ने उसको रोक दिया, ठहरो बच्चे ठहरो, रुको। भाई से पूछा कि छह महीने से अगर गुस्सा नहीं किया है तो टोली बांटना, और बहन से कहा अगर छह महीने से रोया नहीं है तो टोली बांटना। दोनों की वीकनेस बाबा को पता है कि भाई गुस्सा जरूर करते हैं और बहनें रोती जरूर। तो वो लोग तो वहीं खड़े हो गए। अभी बाबा ने पहले बोला आज बाबा टोली नहीं बांटेगा, अब क्या करना है। फिर बाबा ने टोली को लिया और यूं सभा में फेंक दिया। और मैं छोटी थी तो मैंने फटाफट कैच किए, पांच पेड़ा कैच कर लिया। अभी टोली तो गिनती की थी भाई बहनों की। बाबा बुलाए, बच्ची इधर आओ, कितने पेड़े लिए? हमने तो बड़े उमंग से बड़ी खुशी से कहा बाबा पांच। उन्होंने कहा अच्छा पांच। तो ये सोचा कि मेरे और बच्चे भाई बहनों को नहीं मिलेगा। ला कहता है एक पेड़ा ले लेती और चार ला के इसी पॉट में रख देती। वो तुमने सोचा? उस समय से ये पता चल गया, बुद्धि में एकदम बैठ गया कि हमारा ये परिवार है, परिवार में सबको बराबर का हक मिलना चाहिए, भले हमारे पास आया तो क्या हुआ। तो एक एक बात, छोटी छोटी बात बाबा जैसे सिखाते रहते थे। इसी तरह एक दिन दस बजे रात को बाबा बाहर निकले और जो खाट बाबा ने बनवा के दिया था वो ढीली हो गई। विश्वरतन दादा कराची का पूरा हमें इतिहास सुना रहे थे। बाबा बोले बच्ची खटिया ढीली है, इसको कस लो। मैंने बोला बाबा ठीक है कल कर लेंगे, क्यों सुनने में अच्छा लग रहा था।
बाबा ने कहा, बच्ची, कल का दिन तो काल का दिन होता है। कल पे नहीं, काल करे सो आज आज करे सो अब, उतरो नीचे। और बाबा हमको उतार करके खटिया कसने लगे, नेवाड़ का पट्टा। फिर मैंने भी बाबा के साथ किया। उस दिन से आज तक साठ बरस हो गए। आज का काम चाहे स्थूल हो, चाहे सूक्ष्म हो, चाहे कुछ भी हो, मैंने कल के लिए नहीं छोड़ा। अगर आज हम कहीं से ट्रेवलिंग करके आए, आज वो कपड़े धुल जाने हैं, कल के लिए नहीं। तो बाबा ने ये भी सिखा दिया कि हमें कल के ऊपर नहीं टालना है। तो हमारा ये कार्य कभी दूसरे दिन के लिए बोझ नहीं बना। तो बाबा ने छोटी छोटी बातें सिखाई जो हमारा चलता रहा। मम्मा भी बॉम्बे से आ गई, सब मम्मा से मिल रहे थे। मैं मम्मा के सामने तो मुझे देख के बहुत आँसू आ रहे थे। मम्मा ने पूछा, ये बच्ची कौन है? मम्मा के पीछे मैं गई थी। बाबा ने कहा कि माँ परिचय बाप से कराती है, यहाँ बाप माँ से बच्ची का परिचय करा रहे हैं, उल्टा हो रहा है। फिर बाबा ने मेरा सारा परिचय मम्मा को दिया। मम्मा बोली, ये तो कल पहले वाली बहुत अच्छी सिकलदी बच्ची है। मम्मा ने गोदी में बिठा लिया। तो ऐसे चलता रहा। एक दिन पर हमको वहां मिलता था, भूरी दादी साबुन देती थी, तेल देती थी सबको मास में एक बार। तो एक एक चिक्की साबुन कपड़ा धोने का मिलता था, एक स्नान का, जो हाथ से करते थे। मेरा तीन हफ्ते में साबुन खत्म हो गया। मम्मा बोली कि तीन हफ्ते में कैसे खत्म हुआ, पूरे मास चलाना था। मम्मा घिस गया तो क्या करें। मम्मा ने कहा अच्छा लो साबुन तो मिल जाएगा, और कल मम्मा तुमको वस्त्र धोना सिखाएगी, जब तुम धोना तो बताना, मम्मा आके बताएगी। बुलाया मम्मा, अब हम जा रहे कपड़ा धोने। तो मम्मा ने कहा देखो ये जो साड़ी का फॉल है गंदा यही होता है। उसको ऐसा बताया कि देखो ऐसे पूरे साड़ी को ऐसे करो, ऐसे ऐसे करके और ऐसे पकड़ के इतना साबुन लगा लो। बीच में तो साड़ी गंदी नहीं होती है, बस हल्का सा साबुन लगाओ। मम्मा ने जो सिखाया इकोनॉमी से कैसे यज्ञ में चलना होता है, वो साबुन मेरा पाँच हफ़्ते चला। तीन पहले खत्म हो गया था और एक चिक्की पाँच हफ़्ते चली। जैसा मम्मा ने सिखाया, ब्लाउज का ये बस ये कफ गंदा होता है, इसमें लगा लो बस। तो ऐसे करके मम्मा ने सिखाया। उन दिनों में तेल बहुत कम होता था, यज्ञ के अंदर इतनी नहीं थी, खुश्की हो जाती थी। तो जो सरसों का तेल मिलता था वो भी बहुत थोड़ा सा, पूरे मास इसको चलाना है, स्किन को भी नरम करना है। मम्मा ने सिखाया कि इसको क्या करो, हाथ में थोड़ा सा तेल ले लो और थोड़ा पानी मिक्स कर ले और रगड़ के लगाओ तो पूरे में लग भी जाएगा और तेल बेकार भी नहीं जाएगा और ये तुम्हारा पूरा मास चलेगा। एकानामी का पाठ मम्मा ने पढ़ाया तो बाबा और मम्मा ने मिल करके सजाया। मम्मा एक दिन बोली, बच्ची कभी लाइफ में झूठ नहीं बोलना, अगर झूठ बोलेंगी तो सौ झूठ उसको छिपाने के लिए बोलना पड़ेगा। दिन भर यही चिंतन चलेगा कि ऐसा होगा तो ऐसा बोलेंगे, ऐसा होगा तो ऐसा बोलेंगे, इसलिए साफ साफ बोल देना। दूसरा, मम्मा ने शिक्षा दी कि लाइफ में कभी भी ना शब्द नहीं बोलना, ना माना नास्तिक। किसी भी सेवा केंद्र पे जाना, कहीं भी सेवा में रहना, कोई सेवा बताए तो कभी ना कहना ये तो मैंने कभी किया ही नहीं है, मुझे नहीं आता, ना नहीं। फिर उसको कहना है कि आप मुझे इसका तरीका बता दें और वैसा ही हम कर देंगे। तो जो कार्य बताता है उसको आता है, वही बताएगा इसको करना है, लेकिन कभी भी ना शब्द को इस्तेमाल नहीं करना। आज तक मैंने ना शब्द नहीं बोला है, वो मेरे लाइफ का एक पक्का पाठ हो गया। मम्मा ने एक शब्द में भर दिया। मेरे चलने में थोड़ी चप्पल की आवाज आ रही थी, मम्मा बुला के कहती सोनो इधर आओ, ये खितिर खितिर करके नहीं चला जाता, माना ये फटफट करके चप्पल नहीं चलानी है, देवताएँ ऐसे नहीं चलते हैं। क्योंकि मम्मा खुद गंभीरता की मूर्ति थी, रमणीयता की मूर्ति थी, तो कैसे चलना है जो चप्पल की आवाज ना हो। मम्मा बोलती है कि ऐसे चलने में धरती को भी दुख मिलता है, उसको दुख नहीं मिलना चाहिए। तो कैसे चलना है, कैसे चप्पल पहन के आवाज ना हो, वो मम्मा ने सिखाया। एक दिन मम्मा बोली कि ऐसा करना, अपनी लाइफ को ट्रांसपेरेंट रखना, बिल्कुल पोस्ट कार्ड जिसको कहते हैं, लिफाफा कवर बन के नहीं रहना, अंदर एक बाहर दूसरा नहीं। जो सोचना, जो बोलना, वही करना, स्पष्ट। कभी भी किसी को सस्पेंस ना रहे कि पता नहीं इनको मेरे लिए मन में क्या चल रहा है। ये मम्मा ने सिखाया। एक दिन मम्मा ने फिर सिखाया कि तुम्हें सदा तो मधुबन में रहना नहीं है, सेंटरों में जाना है, तो फीलिंग प्रूफ कैसे बनना है, क्योंकि जब सेवा में जाएंगी संगठन में तो बहुत बातें आएंगी, और सबसे पहला पेपर आएगा कि जब बड़ी बहन जी अच्छे स्टूडेंट अटेंड करेंगी और तुमको छोटे पुअर देंगी। कोई बूढ़ी माता आ गई, कोई अनपढ़ी आ गई, कोई बुजुर्ग आ गया, कहेंगे इसको तुम जाके कोर्स कराओ, मुरली सुनाओ। तो एक दिन मन में आएगा कि अच्छे अच्छे को तो खुद लेते हैं और जो ऐसे हैं उनको हमें देते हैं। अच्छा ऐसे में तुम क्या करेंगी? मम्मा ने कहा कभी बाह्य रूप नहीं देखना, जो वीआईपी आया है, अच्छा आया है, वो भी बाबा के घर पे अपना हक लेने आया है, और जो ये साधारण आए हैं ये भी अपना हक लेने आए हैं। तो तुम आत्मा समझ करके, मम्मा तो तुम बोलती नहीं थी, आप कहती थी, हमको लगता था मैं इतनी छोटी, मम्मा आप कहती है। मम्मा के मुख से कभी तुम शब्द नहीं सुना, सबको मम्मा आप कहती थी, इतना सम्मान देती थी। तो ऐसे करना कि उनकी आत्मा को देख करके ये बाबा का वारिस बच्चा आया है, अपना हक लेने आया है, आत्मा देख के उसके साथ जाना और उसको मुरली या ज्ञान सुनाना। अच्छा ज्यादा कोर्स कराने नहीं आता तो तुम चार पांच बातें याद कर लो। जो साधारण बुद्धि वाले आते हैं ना, उनको यही पाठ पढ़ा देना ज्ञान सुना के, तो बहुत अच्छे शब्दों में पूरे चक्र का ज्ञान तीनों लोगों का हो गया। बाबा ने कहा कि ये सोचना कि उसको बढ़ाना कि कौन आ रहा है और कौन जा रहा है। तो कलयुग जा रहा है, सतयुग आ रहा है, वो उसके बुद्धि में बैठ जाएगा। कौन चल रहा है, कौन खड़ा है, कौन बैठा, पांच बातें उसको पक्का करा देना। तो कलयुग जा रहा है, सतयुग आ रहा है, संगम युग चल रहा है, विनाश सामने खड़ा है और बाबा बैठा है। बस इतना ज्ञान उस साधारण बुद्धि वाले को सुना देना। तो मुझे भी लगा कि बात तो सही है, इतने में तो उसकी बुद्धि में सब बात बैठ जाएगी अगर गूढ़ ज्ञान नहीं सुन सकता है तो। मुझे सुनाने में सरल और उसको सुनने वाले को भी सरल धारणा हो जाएगी। तो इसी प्रकार से बाबा मम्मा ने बहुत पालना की, बहुत शिक्षा दिया, चलते रहे। मेरे कपड़े सुखाएं तो उड़ जाए, मम्मा ने कहा ऐसे करो, ऐसे पिन अप कर दो, तब चिमटी नहीं होती थी कपड़े की। एक दिन एक किसी बहन का कपड़ा गिरा हुआ था, मैं निकल रही थी, बाबा बुलाए बच्ची इधर आओ। जी बाबा। कहा तुम निकल के गई, कपड़ा उठाया? मेरे मुख से निकला बाबा मेरा नहीं है। बाबा बोले क्या ये मेरा तेरा क्या होता है? ना तेरा ना मेरा, ये वस्त्र यज्ञ का है। जिस बहन का फट जाएगा, उड़ जाएगा झाड़ियों में जाके, तो पूर्ति तो उसको यज्ञ से होगी, वो फिर मांगेगी मेरा कपड़ा खो गया है, तो यज्ञ का नुकसान हुआ ना। तुम ये ना सोचो कि ये बहन का कपड़ा गिरा है, अच्छा चलो नहीं भी उड़ा तो जमीन में लग के मिट्टी लग रही है, अब दोबारा साबुन खर्च होगा, पानी खर्च होगा, टाइम वेस्ट जाएगा। तो ये तुमने जो देखा तो इतना बड़ा कैसे सोच लिया कि मेरा नहीं है। उस दिन से कुछ भी हो, कहीं भी हो, संगठन में तेरा मेरा नहीं, तो मैंने किसी का भी हो मैं ये काम नहीं कर किया कि ये मेरा ये तेरा है, इसका बिखरा हुआ है, नहीं, सबको समेट दिया। तो बाबा ने मम्मा ने छोटी छोटी बातों में इतनी शिक्षा दी और उन शिक्षाओं को देखते हुए एक दिन गंगे दादी पोता में लेके कानपुर से आए, बाबा की कुटिया में बैठे दिखा रहे थे अकाउंट, तब कोई ऑडिट तो होता नहीं था, एक ही जो है ए फोर का पेपर था, एक तरफ भाई बहनों के नाम की लिस्ट थी। उस जमाने में कोई दस रुपया देता था, कोई बीस रुपया, कोई पचास रुपया। इनकम और खर्च और बैलेंस, एक साइड में भोग लगाने वालों का नाम, किसने भोग लगाया, कितना दिया, और बैलेंस जीरो। बाबा बोले बच्ची ये क्या, तुमने तो उसका कुछ भाग्य बनाया ही नहीं, भोग लगाया, व्यवहार में सबने खाया और खिला दिया, उसका कुछ भी जमा नहीं हुआ। बाबा के आगे भोग समर्पित किया, बाबा ने दृष्टि देके शक्ति भर दी। बाबा ने एक दाना तो खाया नहीं, अब भोगता है बाबा, लेकिन अर्पण किया तो बाबा ने शक्तिशाली कर दिया उस भोग को। उस भाई का बहन का भाग्य क्या बना? तो ऐसा करो कि अगर कोई सौ रुपया देता है तो दस रुपया पहले निकाल लो, भोग में नब्बे रुपया खर्चा करना है। अगर दस दिया है तो एक रुपया निकालो, नौ रुपया खर्चा करना है। तो उसका जो टेन परसेंट है वो निकाल के मधुबन यज्ञ में भेजो, उसका बीज पड़ेगा तभी तो रिटर्न मिलेगा, खाए पिए का रिटर्न थोड़ी मिलेगा। ये बाबा ने सिखाया। और जो बनारस वाले गुप्ता जी हैं, उनकी युगल कमला जी एक सेवा केंद्र की इंचार्ज थी, वो भी बाबा के आगे पोता में लेके गई। मैं बाबा के पास कुटिया में बैठी थी, तीन बहनें रहती थी, एक सौ दस रुपए का खर्चा पूरे मास का दिखाया। बाबा बोले बच्ची कायदा कहता है कि पर हेड तीस रुपया महीना खर्चा होना चाहिए, उसी में तेल, साबुन, दवाई, जूता, चप्पल, खाना पीना सब एवरेज तीस रुपया आना चाहिए। और उस समय हो भी जाता था इकोनॉमी से करने से। और तुम पोता मेल एक सौ बीस रुपए का बना के लाई हो, तो तुमने बीस रुपया ज्यादा खर्चा किया, नब्बे रुपए की जगह एक सौ दस रुपया है, ये बीस रुपया तेरे भाग्य से कट गया क्योंकि तुमने यज्ञ का ये फिजूल खर्चा किया है। ऐसे बाबा के पास बैठ करके कई बातें देखने को मिलती थी। इसी प्रकार बाबा ला और लौ दोनों का बैलेंस कैसे रखते। गंगे दादी एक कुमार भाई को लेके गई कुटिया में बाबा के पास, मिलाया और वो छोटा था, उसको पचास रुपया महीना पे मिलती थी, मकान किराया खाना पीना वो बचा बचा करके पांच रुपए की रिजर्व बैंक से नई नोट की गड्डी लेके चेंज करके गया। बाबा जब से समर्पित कर दिए, ट्रस्ट बनाया, मम्मा को सौंप दिया, उसके बाद तो आप सबने सुना बाबा ने हाथ में कभी पैसा रखा ही नहीं। यहाँ तक कि दादा विश्व किशोर लाए छेद वाला पैसा, बाबा ने बोला तो वासर है रख दो, काम आएगा, कोई नल में आ जाएगा। बोले बाबा ये तो करेंसी है भारत की, एक पैसा है छेद वाला। बाबा बोले अच्छा ये खटमल गवर्नमेंट इतनी हो गई है जो छेद वाला बनाया, इतनी कंगाल हो गई है। मना कहने का भाव है कि बाबा ने कभी पैसा देखा नहीं, हाथ नहीं लगाया। पर उस महेश भाई जो अभी भी अकाउंट में है, बाबा ने उस हाथ में ऐसे लेके कहे गंगे ये, गंगे ये, ऐसे बाबा के उसको देखे नीचे से ऊपर तक, मना बहुत प्यार किया, बहुत आश्चर्य लगा कि ये छोटरा नंडरा इतना लेकर के आया है। लेकिन एक मास के बाद उसको फिर लगा मैं आबू जाऊंगा।
और जा करके फिर बाबा से मिलूँगा, इक्कीस जन्मों का वर्षा इक्कीस बार मुझे लेना है जा करके। गंगे दादी ने उसको पत्र नहीं दिया और वो अपने खर्चे भी कहाँ से लाए, पिछले महीने तो सब खर्च करके गया, साइकिल को बेच दिया, कुछ भी होगा साइकिल फिर खरीद लेंगे लेकिन बाबा से मिलें। जब पत्र नहीं दिया और वो पहुँच गया आबू में, छत्तीस घंटे का सफर करके, तीन ट्रेन चेंज करके, पैसेंजर गाड़ियाँ चलती थी छोटी कोयले वाली, पहुँचा। बड़ी दीदी ने देखा बाबा कानपुर से महेश आया है। बाबा ने कहा उससे पूछो गंगे की चिट्ठी लाया है? तो पूछा, कहा नहीं हम तो नहीं लाए। बाबा ने कहा उसको वापस करो, रवाना करो जल्दी, बेकायदे क्यों आया है? बाबा कायदा सिखाता है, बेकायदे काम किया, इसको वापस कर दो। ना स्नान करने दिया, ना चाय पीने दिया, ना भोजन खाने दिया। कहा उसको बोलो बाबा तुमसे नहीं मिलेगा, जाओ वापस। और वो वापस हो गया। फिर छत्तीस घंटे सफर करके पहुँच गया, बहत्तर घंटे का भूखा प्यासा कानपुर पहुँच गया। लेकिन निश्चय बुद्धि इतना पक्का कि तू प्यार करे या ठुकराए तो निश्चय बुद्धि बाबा के कैसे बच्चे रहे। यहाँ तो आज किससे ओम शांति ना करो तो भी फील कर जाएँगे कि हमको ओम शांति का जवाब नहीं मिला है। दीदी बड़ी उस भाई को हर पार्टी में खड़ा करती थी कि देखो ये तो इतना पक्का है, उदाहरण देती थी, ऐसे तू प्यार करे ठुकराए, इतना पक्का निश्चय बुद्धि। इसी प्रकार से बाबा की बहुत सारी बातें देखा और चलते रहे। एक बार गंगे दादी ने एक बाबा से पूछा कि बाबा हमारे पास जो स्टूडेंट आता है उसको बिल्कुल निश्चय नहीं और है बहुत बड़ा वीआईपी। बाबा बोले क्या बात है? दादी ने पत्र लिखा कि वो तो क्लास के बाद में सबको बिगाड़ता है सड़क पर जा करके, श्री कृष्ण का परम भक्त, और वो परम भक्त को अच्छा नहीं लगता था कि श्री कृष्ण भगवान नहीं है गीता का या चौरासी जन्म लेने वाला है। इस पर जाके वो सब भाई बहनों का ग्रुप बना के डिस्कस करता था। बाबा ने बहुत अच्छा पत्र लिखा, गंगे बेटी जिन कच्चों कच्चों को तुम पाल के बैठी हो उसको वो छटनी करता है। जो पक्के निश्चय बुद्धि होंगे उसके भड़काने तोड़ने से नहीं टूटेंगे, और जो कच्चे होंगे वही टूटेंगे। तो बहुत अच्छा काम कर रहा हो, कम से कम छांट छांट के अच्छों को रख रहा है, कच्चों को चिट्ठी कर रहा है। उसने बोला कि गंगे दादी को आत्म इंद्रा आपको जिसने ऐसा बनाया हम उससे मिलना चाहते हैं। बहुत पीछे पड़ गया। गंगे दादी ने बाबा को पत्र लिखा कि वो ऐसे बाबा है, संशय बुद्धि है, लेकिन आपसे मिलने की बहुत तमन्ना है कि जिसने आपको ऐसा बनाया हम उसको ज़रूर मिलेंगे। बाबा ने कहा, ले आओ बच्चे को। कैसे लाए? बाबा उसको निश्चय तो पाई का भी नहीं है। कहा, नहीं नहीं, ले आओ। तो बाबा जानी जानन हार कैसे है, उसको बुला लिया। उसका एक प्रश्न था कि बाबा कहीं स्टडी करते हैं तब एक घंटा मुरली चलाते हैं। जैसे पंडित लोग एक श्लोक पे एक घंटा बोलते, बाबा भी कहीं से हिंट लेते होंगे। नहीं, बाबा तो नहीं लेते हैं। उसको विश्वास नहीं था चौबीस घंटे सात दिन रुक करके और वो सीआईडी करने लगा। दिन को, दोपहर में, रात में, दो बजे, एक बजे, हर रोज की कुछ तो कभी तो पढ़ते मिलेंगे बाबा। कभी तो देखते होंगे असंभव ऐसे कैसे मुरली चलाते हैं। गंगे दादी बोली, बाबा, आप तो उसको टेबल पर खाना खिलाते हो अपने साथ और वो आपकी सीआईडी कर रहा बाबा बोले, बच्ची, जितना उसको सीआईडी करनी कर लेने दो, करने दो। तो वो सीआईडी करते करते थक गया, पता ही नहीं चला अब क्या करे, चौबीस घंटे देख लिया। गुरुवार का दिन था, सवेरे अमृत बेले उसको साक्षात्कार हो गया कि परम धाम से एक ज्योति जगमग करती हुई आती है और बाबा के तन में प्रवेश करके वो मुरली सुनाती है, वही चलाती है। उसके बाद बोला, आत्म इंद्रा आत्म इंद्रा, मुझे तो पता चल गया कि कौन सुनाता है। कहा, कैसे बताया? अब तो तैयारी करनी चाहिए, अब मुझे सब मिल गया, अब चलना चाहिए कानपुर। चलते समय बाबा ने उसको टोली का डिब्बा दिया और डब्बे में क्या दिया, अखरोट को तोड़ करके अंदर की गिरी निकाल लिया और बीच में सारे किचन का जो भी भंडारे में चाहिए सब कुछ भर दिया। किसी अखरोट में दाल, किसी में चावल, किसमें चीनी, किसमें हर चीज जितने इस्तेमाल होते हैं। और उस अखरोट को सील करके डब्बा में रख करके दे दिया, ये ले जाओ। इतना बड़ा वो वीआईपी, उसको तो लगा ये क्या साधारण सा अखरोट है छिलके वाला, ले तो गया, लेकिन बाबा ने दिया है तो उसको तोड़ा। निश्चय तो हो ही गया था कि तन में शिव बाबा आते हैं। जब तोड़ा तो अखरोट तो निकला ही नहीं, एक तोड़ा, दो तोड़ा, उसकी तो जैसे ना उत्सुकता बढ़ गई, सारे तोड़ डाले।
Was doing until he finds a replacement.
And you can't do that. You have to be specific.
जब वो अखरोट तोड़ा, फिर ले करके गया गंगे दादी के पास। आत्म इंदिरा ये क्या? उन्होंने कहा, मुझे क्या पता? आपको बाबा ने दिया, हमको बाबा ने बताया नहीं। कहता अच्छा अच्छा मैं समझ गया। क्या समझ गए? यज्ञ का बेगरी पाठ चल रहा था। कहता, ये बाबा को मुझे भर भर के भेजना है। सौ किलो के जूट के बोरे आते थे, जो जो बाबा ने उसको अखरोट में दिया, उसने वो सारा सामान मंगा के और ट्रक में सब भेज दिया आबू में। तो बाबा कहते, मांगने से मरना भला। इशारा भी नहीं दिया, अखरोट में भर के दे दिया। बाबा जो है जादूगर है, कैसे अपनी जादूगरी करता है। और उसको भी टच हुआ, उसने सारा सामान यज्ञ में भेज दिया। तो किस तरह से बाबा यज्ञ की सेवा करते, किस तरह से कराते, ये भी बाबा ने एक युक्ति दिखाई, सिखाया। इसी प्रकार से बाबा कैसे क्षमा का सागर है, कभी बदला नहीं लेना है। कलकत्ता से एक पेपर, न्यूज़पेपर निकलता था विश्वामित्र, उसमें बहुत सारी इंस्टीट्यूशन के प्रति खराब बातें लिखी थी। जगदीश भाई ने कहा, बाबा इसके ऊपर तो केस करना चाहिए। बाबा बोले, नहीं, बाप बच्चों पे केस नहीं कर सकता, कैसे केस करेगा? वो तो प्यार से उसको पत्र लिखो कि जो है तुम्हारे पेपर का नाम है विश्वमित्र और तुम हमारे हो परम मित्र, निंदा हमारी जो करे मित्र हमारा सो। इसलिए आपने तो बिना पैसे बिना खर्चे इतना एडवर्टीजमेंट कर दिया, विज्ञापन डाल दिया, तो जो भी इसको पढ़ेगा वो ब्रह्मा कुमारी इसको तो सुनेगा एक बारी नाम की क्या है ब्रह्मा कुमारियां। और उससे फिर बहुत भाई बहन देखने आए कि ऐसी कौन सी इतनी खराब संस्था है जो गवर्नमेंट बैंड नहीं करती, चलने देती है। तो जो पढ़ा और अंदर आए तो उनको दूसरी चीज मिले, बाबा के बच्चे बन जाएं। तो कैसे बाबा हर एक से गुण उठाते, कभी नहीं कहा केस करो, कहा नहीं केस नहीं करना है। बाबा के बहुत सारे चरित्र, बाबा निराकार तो निरहंकारी, बाबा को मसाला कूटते देखा, बाबा को सब्जी काटते देखा, कभी बाबा ने नहीं कहा अनाज साफ करने चलो, बाबा बैठ जाते थे क्लास के बाद, सबको बिजली की तरह खबर पहुंच जाती थी, सब भाई बहन पहुंच जाते थे, मसाला कूटने लगते थे, सब्जी काटने। बाबा बोलते थे जैसा कर्म मैं करूंगा मुझे देख के दूसरे करेंगे। तो बाबा निरंकारी भी था, सब स्थूल सूक्ष्म इतने एज में सेवा करते थे।
बाबा हर बच्चे को खुश राजी रखते थे, कभी किसी को पर नाराज नहीं, कभी किसी को पर गुस्सा नहीं। जैसे मैं एक बार सुनाऊं, हमारा जो शिव भाई का नाम लिया आपने, उसके हाथ से कांच का गिलास टूट गया, उसकी आयु बारह साल की थी। जब टूट गया तो बाबा बुलाते, बच्चों इधर आओ। जी बाबा, ये कैसे टूटा? कहता बाबा रुको अभी बताता हूँ। दूसरा किचन से गिलास लाया और ला करके उसको तोड़ दिया। पांच मिनट। उसको जब तोड़ दिया तो करके दिखाया, देखो बाबा ये जो है वो ऐसे टूटा है। अभी देखो लौकिक घर में कोई तोड़े तो कहेंगे कि ये देखो तोड़ दिया, परंतु बाबा ने कहा ये बच्चा तो प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला है। छोटा था, बारह साल का था। ऐसे एक घटना और, जब पानी की कमी थी, बाबा ने जेपी भाई, हमारा दूसरा जो शिव भाई से बड़ा भाई है, जमुना प्रसाद मुरली डिपार्टमेंट शुरू से संभाला, तो हम तीनों यज्ञ में शुरू से आ गए थे एक साथ। तो उसको बाबा ने बुलाया, वो पंद्रह साल का था, कि बच्चों पानी की इतनी कमी है, तुमको कुआं खोदना है। अभी वो तो कुछ पता नहीं, बस इतना ही कहा कुआं खोदना है। कैसे खोदना है, क्या करना है, वो आगे बढ़ता गया, हनुमान की तरह लंका पहुंच गया जैसे, और कुआं खोद के दिखाया। जब कुएं में पानी निकला नीचे तो सबको खुशी की लहर आ गई। बाबा को भी बहुत खुशी हुई, आज पानी कुएं में निकल आया। बाबा रोज बोलते थे क्लास में कि मैं भविष्य में जाके मिचनू बनूंगा, श्री कृष्ण बनूंगा। बाबा को भविष्य का बहुत नशा रहता था। आज ये बूढ़ा तन है, कल मिचनू बनेगा। तो बाबा के जैसे वो संस्कार प्रैक्टिकल में आ गए भविष्य के। बाबा नीचे कुएं में उतर गए और ये जब मिस्त्री लोग कुआं नीचे खोदते जाते थे तो सरिया को मोल्ड करके उसी पत्थर में फंसा देते थे, उसी को पकड़ के चढ़ते थे और पकड़ के उतरते थे। तो बाबा भी कुएं में उतर गया, पानी को हाथ लगाया, वाह, बाबा ने लड्डू बंटवाए। लेकिन अब उतरने के बाद इतने गहरे कुएं से ऊपर चढ़ना बड़ा मुश्किल था उस सरिया से। फिर जेपी भाई बाबा के पैर को पीछे से उठाते गए, बाबा आगे चढ़ते गए, पारों के ऊपर आ गए। बदन में इतना दर्द हुआ, इतना दर्द हुआ जो असहनीय पीड़ा। उसी टाइम कोई हॉस्पिटल नहीं था, कोई डॉक्टर नहीं था।
संतरी दादी को बाबा ने भेजा, जाओ वतन में, बाबा अलमाइटी से बोलो कि बदन में बहुत तकलीफ है, अलमाइटी बाबा कुछ करे। वतन से अलमाइटी बाबा ने बोला कि बाबा का हुसैन का घोड़ा है, वो तो ठीक कर देगा, दर्द मिटाएगा, मसाज करेगा, पर उसको बोलो कि गुणों को धारण करना है, भविष्य के नटखट पने को अभी नहीं धारण करना है, आज से ये नहीं करना है। इसी तरह से बहुत अच्छा रहा। दो मिनट और लेते हैं। छोटे भाई जो शिव, वो गैयों को पालने का बाबा ने ज़िम्मेदारी दी। बाबा ने कहा, बच्चे तुम इसको पालो, देखो, क्योंकि जो ग्वाला था वो कहे मेरी पे बढ़ाओ नहीं तो हम नहीं करेंगे। तो पचास का सौ रुपया मांग रहा था। विश्व किशोर दादा ने समझाया, नहीं माना, कह के चला गया कि हम जो है कल से नहीं आएँगे गैयों की सेवा करने गौशाला में। उसने जाके बोला, बाबा गौशाला की सेवा के लिए मना किया है। बाबा बोले, बच्चों तुमने तो देख लिया ना कैसे गैया पाली जाती, तुम ही चारा दो, तुम ही संभालो, तुम ही सब करो। हाँ जी बाबा करेंगे। तो गैयों को भूसा देना, खाना देना। बाबा बोले, बच्चे दूध निकालो। अब सोचने की बात है कि छोटे बच्चे के हाथ से दूध कैसे निकलेगा, पर ना नहीं बोला। दूध निकाल के एक बाल्टी लाया। अभी चार बाल्टी दूध तो गायब हो गया, निकाल ही नहीं सका, सारी गैयों का एक बाल्टी। पर बाबा ने इतना उमंग भर दिया, शाबाशी दी, शाबाश बेटा इतना दूध है। और मम्मा को बुलाया, मम्मा देखो ये तो एक बाल्टी दूध लाया है। दूध ले आया, उसको ताकत आई, बाबा ने बहुत प्यार दिया। दूसरे दिन वो दो बाल्टी दूध निकाल के लाया। पथरीला रास्ता था, ठोकर लगी, गिर गया, दोनों बाल्टी का दूध गिर गया। फिर वो आया, बाबा सारा दूध तो गिर गया, बाल्टी गिर गई, मैं भी गिरा। बाबा बोले, बच्चे तुम अफसोस क्यों करता है, बड़े बड़े हवाई जहाज़ गिर जाते हैं तो दूध की बाल्टी है। और मामा को बोला, देखो दूध की नदियाँ बह रही है संगम युग में। इस तरह बाबा कैसे माफ करके और उसमें भी कमी में शक्ति भर देता था। बाबा बोले, बच्ची गोबर क्या करते हो? बोला, बाबा तो फेंक देते हैं। कहा, नहीं नहीं बहुत काम का है, इसका गोला बनाओ लड्डू और इसको जो करके देना है, काम में आएगा सिगड़ी जलाने के। बाबा आएगा, लड्डू बनाना सिखाएगा। तो गोबर यानी बाबा कितना निरहंकारी, भागीरथ, भाग्यशाली, निरंकारी निरहंकारी। गोबर का गोला बनाया, उसको सिखाया। इतने में कोई वीआईपी आ गया, बोला बाबा के दर्शन करेंगे। पहरे वाले भाई कहता हाँ गौशाला गए, चले जाओ। वहाँ गया तो बाबा उसको श्री कृष्ण दिखाई दे रहा है।
और गोला गोबर नहीं दिख रहा, वो भगवान वालों से बॉल खेल रहा है। बाबा के चरणों में दंडवत कर दिया, क्योंकि उसको तो बाबा आया, बाबा से मिलने दिखाई दे रहा श्री कृष्ण। तो इस तरह से बाबा कैसे अपना रूप कहाँ भी साक्षात्कार किसको करा सकते, किसको कहाँ प्रभावित करते, तो कर्म छोटा नहीं है, पर बाबा की याद में किया हुआ कैसे वो कर्म श्रेष्ठ है। तो इसी प्रकार से बाबा ने हर प्रकार से सिखाया कि जो योग युक्त काम करेंगे वो श्रेष्ठ होगा। तो मेरे लाइफ में बाबा ने, मम्मा ने जितना दिन मैं वहाँ हूँ, छह मास में बहुत कुछ सिखा दिया परमानेंट रहने से, और बाबा की बहुत सारे चरित्र सुने और देखे। तो अभी तो समय भी पूरा हुआ है और बहुत खुशी हुई है कि आप सभी बहनों से, भाइयों से मिल करके और मुझे इतना अच्छा मौका दिया, इसलिए बहुत बहुत थैंक्स। और नए वर्ष में मिलना हो गया तो हम सभी का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, बहुत थैंक्स देते हैं। और विशेष अपनी मीठी प्यारी वैशाली बहन जी को, जिन्होंने मुझे किया।
और बहन जी, और हमारी मीठी मीठी प्यारी हेमा बहन जी को जो Anubhuti Retreat Center में आ, सेवाएँ, बहुत सारी सेवाएँ करती है, बाबा का घर संभालती है और आपसे मिलने आई है और आपको शुक्रिया अदा करने आई है।
ओम शांति।
ये ओम शांति बहन जी।
आपने तो क्या कमाल कर दिया, कितनी सारी कहानियाँ सब सबको सुना करके दिल भर दिया। आपने क्या कुछ नहीं छोड़ा है। मक्खी का भी सुनाया, मैं जो कर्म करूँगा, ग्लास की भी स्टोरी सुनाई, प्यार करे टुकरावे मांगने से, और कितनी सारी बातें, हर बात मानना पड़ेगा। आपने कितना अच्छा एग्जाम्पल देकर के सुनाया। जब एग्जाम्पल दे करके सुनाते तो कभी कोई भूलता नहीं है। तो thank you so so much, आपने दिल से इतना सारा टाइम हम सबको दिया। बाबा की ये जब सही सब नई फुलवाड़ी है, तो ताहे दिल से आपको थैंक यू, और ऐसे ही आते रहना और हम सबको सुनाते रहना। थैंक यू सो मच।
बस आप बुलाते रहेंगे, हम आते रहेंगे और आप सबसे मिलते रहेंगे।
पक्का बुलाएँगे, बुलाएँगे,
और जब मधुबन में मिलेंगे तो सम्मुख और प्यार से मिलेंगे।
पक्का मिलेंगे। शिव बालक भाई तो बहुत सालों से पहचानते हैं हम उनको।
जी जी हाँ।
तो थैंक यू, थैंक यू दीदी,
तो हम दीदी
ओम शांति, ओम शांति,
सो मच।
को थैंक यू कहते हैं।
ओम शांति।